नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि naproxen tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, naproxen tablet को कैसे लेना चाहिए और naproxen tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि naproxen tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में naproxen tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। naproxen tablet का उपयोग दर्द और सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वजह से सूजन आ गई है तो naproxen tablet दर्द के साथ साथ सूजन को भी कम करती है। इसके अलावा naproxen tablet का उपयोग सिरदर्द होने पर, मांसपेशियों में दर्द होने पर, जोड़ों में दर्द होने पर, दांतों में दर्द होने पर, कमर के दर्द, कान के दर्द और गले के दर्द आदि कंडीशंस में naproxen tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा rheumatoid arthritis और osteoarthritis में दर्द और जोड़ों की सूजन को कम करने के लिए भी naproxen tablet का उपयोग किया जाता है। naproxen tablet एक सॉल्ट नेम है। naproxen tablet 250 mg और 500 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि naproxen tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। naproxen tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर नेप्रोक्सेन 250 mg tablet को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं। बीमारी की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्टर naproxen 500 mg tablet को भी दिन में 2 बार लेने की सलाह दे सकता है। कुछ व्यक्तियों को डॉक्टर केवल दर्द होने पर ही naproxen tablet को लेने की सलाह देते हैं। naproxen tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए naproxen tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना naproxen tablet को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि naproxen tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। naproxen tablet के सामान्य साइड इफेक्ट्स में बदहजमी, पेट में दर्द, पेट में जलन, कब्ज, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, दस्त और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं। ज्यादा लंबे समय तक naproxen tablet को लेने से किडनी व लिवर डैमेज हो सकते हैं और शरीर में खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक या ज्यादा खुराक में naproxen tablet को लेने से पेट में ब्लीडिंग, पेट में अल्सर या गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल परफोरेशन हो सकती है। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल परफोरेशन होने पर पेट या आंतों के अंदर छोटे-छोटे छिद्र हो जाते हैं और लंबे समय तक naproxen tablet का सेवन करने से दिल का दौरा और लकवा लगने का रिस्क भी अधिक हो जाता है। अगर आप naproxen tablet का सेवन कभी कभार करते हैं तो ऐसे में ज्यादातर व्यक्तियों में कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। अगर आप naproxen tablet को दिन में कई बार या ज्यादा लंबे समय तक लेते हैं तो ऐसी स्थिति में naproxen tablet की वजह से साइड इफेक्ट्स होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि naproxen tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में naproxen tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। पेट में अल्सर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किडनी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर naproxen tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना naproxen tablet को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को naproxen tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को naproxen tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं naproxen tablet को ले सकती हैं या नहीं। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए naproxen tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है और जो महिलाएं स्तनपान करा रही है उनके लिए भी naproxen tablet का सेवन करना सुरक्षित नहीं है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को naproxen tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को naproxen tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका naproxen tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।